रिप्रेजेंटेशंस ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड की अगर हम बात करते हैं तो हमारे को कौन से करना पड़ेगा? सबसे पहले मैं जो सहारा लूंगा वो लूंगा solid dash, solid dash representations, फिर लूंगा फिशर, फिशर रिप्रेजेंटेशंस, solid dash, फिर उसके बाद लूंगा मैं न्यूमान, और एक मैं लूंगा सॉहॉर्स रिप्रेजेंटेशंस। ये चारों रिप्रेजेंटेशन हमारे सिलेबस में है, वन बाय वन हम देखते हैं। सबसे पहले मैंने किसको बुलाया? Solid dash, solid dash representations. इन चारों का ही काम एक ही है कि कैसे भी करके थ्री डी रिप्रेजेंटेशंस को टू डी रिप्रेजेंटेशंस में शो करना। आ रही है बात समझ में? तो हम वापस आते हैं थ्री डी को टू डी में कैसे रिप्रेजेंट करना। मैंने ये मॉलिक्यूल लिया, ले लिया, मुझे पता चल रहा था कि भाई मैं एक को ऊपर रख सकता हूँ और तीन को नीचे आएंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि तीन को ऊपर रख, रख सकते हैं, लेकिन हम कोशिश जनरली ऐसा करते हैं। अब ये तो मान सकते हैं कि इसको एक प्लेन में नहीं ला सकते, सही है, इसको एक प्लेन में नहीं ला सकते पूरे मॉलिक्यूल को, लेकिन मैक्सिमम एटम एक प्लेन में कितने आ सकते हैं? मैक्सिमम एटम कितने आ सकते हैं? तीन। कार्बन को इन्वॉल्व करें, चार में से दो, ठीक है, कार्बन को मिलाते हुए तीन और दो बाहर आएंगे या अंदर। तो मैंने अपने आप को इस तरह से मॉडल को होल्ड किया और ऐसे रखा। जब मैं दो को ला सकता हूं, सिर्फ दो को, तो ऊपर व्हाइट और पिंक, मैं कार्बन को काउंट नहीं कर रहा है ना। तो अब आपके पास क्या हो गए? दो आ गए। ग्रीन आपके पास बाहर की तरफ है, आपकी तरफ है, और हम इसको देखते हैं इस प्लेन में ग्रीन बाहर की तरफ है और वायलेट पीछे की तरफ है। मैं वायलेट की जगह उसको ब्लू ही बोलूंगा। तो जो चीज पीछे की तरफ है उसको मैंने बी नाम दिया, ब्लू, और ये बाहर की तरफ है तो ये ग्रीन, जी फॉर ग्रीन। क्या आपको समझने में दिक्कत आ रही है? ये हमारे लिए क्या रहा? सॉलिड डैश रिप्रेजेंटेशन। पक्का, कोई दिक्कत नहीं है। आप इसको ऐसे भी पकड़ सकते हो, इसको और कैसे कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हो। आप तीन लाना ही है तो आप ऐसे भी ला सकते थे, आप ऐसे भी ला सकते थे। चलो अभी तो आपने ऐसे लाया है, व्हाइट और पिंक को ऐसे लेके आए। आप इसको ऐसे भी ले सकते थे, व्हाइट और पिंक को इस तरह से, व्हाइट पिंक और एक सॉलिड और एक डैश, ठीक है। तो व्हाइट ऊपर है, पिंक नीचे है, है एक ही प्लेन में। सॉलिड में कौन दिखेगा आपको? ब्लू, और ये कौन सा दिखेगा डैश में? ग्रीन। कहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो कुल मिला के थिन लाइन कैसे क्या शो कर रही है? Plane, same plane, same plane. Solid line क्या शो कर रही है? Out of plane. और डैश लाइन क्या शो करती है? Inside plane, inside of plane. मैं इसको ऐसे भी पकड़ सकता था, कोई दिक्कत नहीं है। पिंक, वाइट, सॉलिड को ग्रीन और डैश पे ब्लू। बोलो यस। किसी ने कहा कि नहीं मैं ऐसे लिखना चाहता हूं, पिंक, वाइट और डैश लिख के ब्लू यहां लिखना चाहता हूं और ऐसे लिखना चाहता हूं, तो आप मुझे बताएं ये सही है या ये सही है या दोनों सही है? दोनों सही है बेटा, दोनों सही है। आप ये मत सोचो यानी आपस में इनको लिखोगे, लेकिन सॉलिड को सॉलिड ही रखना और सॉलिड के जो सॉलिड के साथ है वो सॉलिड के साथ ही रहेगा और जो डैश के साथ है वो डैश के साथ ही रहेगा। समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत नहीं है, पक्का। लेकिन क्या आप इनको आपस में चेंज कर सकते हैं? तो मेरा आंसर होगा नहीं। क्यों? क्योंकि आप जब इसको देखेंगे व्हाइट और पिंक, तो आपको व्हाइट यहीं दिखेगा, पिंक यहीं दिखेगा, और व्हाइट जब इस तरफ है प्लेन में तो ही ग्रीन आपका बाहर की तरफ है। अगर आपने इन दोनों को आपस में चेंज कर दिया तो दिक्कत है। अब इनको भी आपस में चेंज तो नहीं कर रहे हैं, आप बस सॉलिड और डैश, सॉलिड को पहले लिख रहे हैं, डैश को बाद में लिख रहे हैं, बाकी और कोई चेंजेस तो नहीं है। तो ये कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कर सकते कि बी की जगह जी और जी की जगह बी लिख दिया आपने। जो सॉलिड लाइन के साथ जुड़ा है उसे सॉलिड रखना है, जो डैश लाइन के साथ जुड़ा हुआ है उसे डैश लाइन के साथ ही लिखना है, और जो लेफ्ट दिख रहा है वो लेफ्ट, जो राइट दिख रहा है वो राइट थिन लाइन में। ये बात का ध्यान रखेंगे, उन्हें आपस में चेंज अभी हम नहीं कर सकते। ठीक है, कोई दिक्कत आ रही है समझने में? तो ये हमारे पास एक और है। किसी ने कहा नहीं हम ऐसे पकड़ना चाहते हैं, मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं है, अपने ऐसे पढ़ा, व्हाइट पिंक सॉलिड हम पहले लिखना चाहते हैं, मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सॉलिड के साथ लिखो बी, बी फॉर ब्लू, और डैश के साथ लिखो जी ग्रीन। ठीक है, किसी ने मेरे से कहा कि सर हम ऐसे पकड़ लेते तो क्या होता, कर लेते, कोई दिक्कत नहीं है, फिर आपका सॉलिड पे ग्रीन आ जाता और ये ऐसे आ सकता है। तो आप कैसे भी लिखो, आपको पहले तो लिखना आना चाहिए मॉलिक्यूल को कि ये मॉलिक्यूल दिया है, इसको कैसे लिखोगे आप, ठीक है। फिर अगला आर्टिकल जो हमारा बनेगा वो ये दिखे जाएगा कि ये एक दूसरे से अलग है या सेम है। ये हमारा अगला आर्टिकल है पूरी तरह से। अभी तो हमें इस मॉलिक्यूल को बस लिखना सीखना है। तो आपने बहुत अच्छे से सीख लिया ये सॉलिड डैश रिप्रेजेंटेशंस कैसे आप लिख रहे हो। तो पहला, दूसरा, तीसरा, ठीक है, गलत, ये आ, हाँ पहला ए मेथड तो ये था, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड ये था और फोर्थ ये था। यहां तक आपको कोई ज्यादा दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि रिप्रेजेंटेशंस कैसे चल रहा है, सही है। लेकिन अगला पॉइंट हमें दिक्कत क्या आ रही थी फिश सॉलिड डैश में, कि ऐसे सॉलिड और डैश बनाना हमारे लिए थोड़ा मुश्किल टास्क हो रहा था। तो फिशर ने कहा मैं आपको थिन लाइन में ही सारा मॉलिक्यूल समझा दूंगा। मैंने कहा ये बहुत अच्छा है, क्योंकि ये यहां तक तो चल जाता, एक कायरल है, लेकिन अगर कायरल का मतलब तो जानते हैं ना, जिस कार्बन की चारों वैलेंसी अलग है, लेकिन अगर एक से ज्यादा होना तो ये थोड़ा टफ लग रहा था सॉलिड डैश रिप्रेजेंटेशंस करना। तो फिशर ने उस काम को बहुत आसान कर दिया। जब कोई आसान करता है तो उसके ड्रॉबैक भी आ जाते हैं, हमें दो दो चीजें पढ़नी पड़ गई। हमारा इंडिया है ना, हम तो दोनों पढ़ेंगे, फिर टफ भी पढ़ेंगे, आसान भी पढ़ेंगे, और उनमें रिलेशन भी पढ़ेंगे कि एक दूसरे में कैसे कन्वर्ट करें, ठीक है ना। तो हमें तो सब पढ़ना पड़ेगा, तो हमें वो रिलेशन भी पढ़ना है। तो पहले तो ये फिशर कहता कैसे वो समझते, इसको लिखें जल्दी।